हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का everything is stock market channel पर। हमने Jupiter hospital के ऊपर IPO के ऊपर फुल रिव्यू वाली वीडियो बनाई थी, उसमें हम लोग ने पूरा एनालिसिस किया था और IPO में मैंने पर्सनली बताया था कि मैं इसमें लिस्टिंग गेन के लिए जाने वाला हूँ। अभी आपने अप्लाई किया कि नहीं किया मुझे नहीं पता, तो अगर आपने अप्लाई किया तो वीडियो को ज़रूर देखें और आपने अप्लाई नहीं किया है तो भी जानकारी के लिए वीडियो को अवश्य देखें कि इस IPO में आगे क्या हो सकता है। तो दोस्तों, ये कंपनी जो हॉस्पिटल सेक्टर की कंपनी थी, जिसके कि बहुत सारे हॉस्पिटल्स खुले हुए हैं, जैसे कि थाने में इनका हॉस्पिटल है, पुणे में इनका हॉस्पिटल है, इंदौर में इनका हॉस्पिटल है और अभी ये एक नया हॉस्पिटल महाराष्ट्र के डोंबिवली में भी खोलने वाले हैं। इनका जो ये तीनों हॉस्पिटल अभी खुले हुए हैं, थाने, पुणे और इंदौर में, वहाँ अगर टोटल बात की जाए तो इनके पास बारह सौ के लगभग बेड हैं और तेरह सौ के लगभग इनके पास डॉक्टरों की टीम है। और अभी जो इनका नया हॉस्पिटल खुलने वाला है वहाँ पर पाँच सौ के लगभग आपको बेड देखने को मिल जाएंगे। इनके थाने वाले हॉस्पिटल्स में, थाने के आसपास के हॉस्पिटल में कुछ फ्यू मल्टी ऑर्गेनिक ट्रांसप्लांट भी होते हैं, वो इनकी कुछ स्पेशलिटी टाइप की है, तो ये इनके लिए एक अच्छी खबर है। चौवन परसेंट का जो रेवेन्यू है वो थाने वाले हॉस्पिटल से आता है और चौंतीस परसेंट का रेवेन्यू पुणे के हॉस्पिटल से और बाकी का बारह परसेंट के लगभग इंदौर वाले हॉस्पिटल से आता है। और अभी ये कंपनी का जो IPO है वो छः तारीख से और आठ तारीख के बीच में यहाँ पर ओपन था। अभी इसकी लिस्टिंग की डेट नहीं आई है, लेकिन allotment इसका कल यानी कि तेरह तारीख को इसका allotment status आने वाला है। कौन सी साइड पे लिस्ट होगा वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। सात सौ पैंतीस रुपये का एक शेयर था, बीस शेयर का ये लॉट था, यानी कि चौदह हज़ार सात सौ रुपये से इसमें हम एक लॉट में अप्लाई कर सकते थे। और मैंने पर्सनली अपने पैन नंबर से और अपने भाई के पैन नंबर से चौदह हज़ार सात सौ, चौदह हज़ार सात सौ रुपये के दो लॉट ख़रीदे हैं। अब आगे अगर हम देखें तो कंपनी के जो प्रमोटर हैं यहाँ पर इनके नाम लिखे गए, इनकी शेयर होल्डिंग जो है वो प्री IPO लगभग इकतालीस परसेंट की है और रिटेल वालों के लिए यहाँ पर पैंतीस परसेंट का रिजर्व पोर्शन रखा गया था। किसी किसी IPO में पचास परसेंट का भी पोर्शन रिजर्व रखा जाता है, पर पैंतीस परसेंट का भी पोर्शन यहाँ पर रिजर्व रखा गया इसी IPO में। पचास परसेंट का होता तो मिलने के चांसेस थोड़े और भी बढ़ जाते। क्यू आई बीज़ के लिए बीस परसेंट, एन आई आईज़ के लिए पंद्रह परसेंट और एंकर इन्वेस्टर के लिए तीस परसेंट का पोर्शन रिजर्व रखा गया था। कंपनी के एसेट्स वगैरह काफ़ी अच्छे थे, उस वीडियो में हमने चर्चा की थी। रेवेन्यू प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी अच्छा था। लगभग यहाँ पर आप देखेंगे कि रेवेन्यू दो गुना के लगभग हो गया और प्रॉफिट में भी अच्छी खासी उछाल है। कंपनी का जो कर्जा है वो लगभग इक्वल ही बना रहने वाला था और कंपनी जो भी IPO से पैसा जुटाएगी उसमें से लगभग चार सौ अड़सठ करोड़ रुपए का इनके ऊपर कर्जा है और चार सौ चौंसठ करोड़ रुपए का ये कर्जा भर देंगे, यानी कि चार करोड़ रुपए जैसा का कुछ कर्जा रहेगा। यानी कि इस कंपनी को हम प्योर डेट फ्री कंपनी भी आफ्टर IPO बोल सकते हैं, क्योंकि ये सारा का सारा पैसा पहले उधारी चुकाने में ये लोग काम में लेंगे। इनका थोड़ा सा पी महँगा था और सस्ती प्राइस वैल्यूएशन पे भी आ सकता था, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा प्राइस इन्होंने हाई रखा है। अब यहाँ पर कितना गुना सब्सक्राइब हुआ वो अगर हम देखें तो पैंसठ गुना ये IPO आठ सितंबर शाम को सात बजे तक ये IPO सब्सक्राइब हुआ है दोस्तों। पहले और दूसरे दिन तो बिल्कुल सब्सक्रिप्शन देखने को नहीं मिला था। पहले दिन तो लगभग इसमें 550 करोड़ रुपए के लगभग लगे थे और दूसरे दिन इसमें दो हज़ार चौहत्तर करोड़ रुपए के लगभग लगे, लेकिन तीसरा दिन ख़त्म होते होते इसमें चालीस हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर इस पर IPO पे बरसे हैं। मतलब बम्पर सब्सक्रिप्शन हुआ है। क्यू आई बीज ने भी जमकर माल खरीदा है और सभी लोगों ने जमकर माल खरीदा है। रिटेल कैटेगरी की यहाँ बात करें तो इस बार रिटेल वाले थोड़े से पीछे रह गए। रिटेल कैटेगरी वालों ने थोड़ा यहाँ कम माल खरीदा है। तो रिटेल कैटेगरी वालों को कम माल खरीदने से यहाँ पर जिस भी जिन लोगों ने भी रिटेल कैटेगरी में अप्लाई किया है चौदह हज़ार सात सौ रुपये से लेकर, तो उनके थोड़े से चांसेस बढ़ जाते हैं। यहाँ पर एप्लीकेशन वाइज ही अगर सात आठ गुना सब्सक्राइब हुआ है तो सौ में से चौदह या पंद्रह लोग को ये IPO मिलने का चांस है। तो काफ़ी चांसेस अच्छे हैं क्योंकि रिटेल में थोड़ी सी एप्लीकेशन कम आई है। क्यू आई बीज ने और यहाँ पर एन आई आईज ने तो इसमें भरपूर सब्सक्रिप्शन दिया है। अब अगर हम आगे बात करें इसकी gmp की, तो यहाँ पर इसकी gmp पहले 200 की चल रही थी, उसके बाद 220 की, फिर 200 की चलने लगी। gmp में थोड़ा उछाल आया, 250 की gmp हुई और अब 230 की gmp इसकी हो गई है। 230 की gmp हो गई है, 20 शेयर का लोट है। छियालीस सौ रुपये आज की डेट में हमको एक शेयर पर, एक लोट पर फ़ायदा बता रहा है, लगभग तीस परसेंट का प्रॉफिट इसमें बता रहा है। यदि gmp में थोड़ी सी और भी गिरावट आती है, उछाल आता है, तो चार हज़ार रुपये से लेकर और पाँच हज़ार रुपये तक का लिस्टिंग गेन हम ले इसमें लेकर चल सकते हैं। अब हमें लॉन्ग टर्म के लिए इसको रखना चाहिए या शॉर्ट टर्म के लिए रखना चाहिए? तो दोस्तों ये तो मेरा पर्सनल व्यू है कि खुद की कि इसमें पर्सनली व्यू मेरा ये है कि कंपनी जो है अच्छी है, लेकिन अभी मैं इसमें लॉन्ग टर्म के लिए नहीं जा रहा हूँ। शॉर्ट टर्म में चार पाँच हज़ार रुपये बुक करके ही निकल लूँगा। कंपनी तो अच्छी है, कंपनी खुद की ज़मीन पर ही खुद की बिल्डिंग बनाती है, जैसे डी मार्ट वगैरह करते हैं, और कंपनी प्योर डेट फ्री भी हो जाएगी। लेकिन अभी मेरा इरादा इसमें लॉन्ग टर्म के लिए नहीं है, शॉर्ट टर्म में मैं इसमें प्रॉफिट बुक करने वाला हूँ। अभी ये कौन सी साइट पे लिस्ट होगा, तो ये दोस्तों के फिनटेक की वेबसाइट पे लिस्ट होगा। गूगल में आप सर्च करेंगे के फिनटेक allotment status, तो ऐसा कुछ पेज खुल के आएगा, और या फिर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर जाकर आप डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हैं।
जैसे ये पेज खुलेगा लिंक वन टू थ्री फोर किसी पे भी आप क्लिक करेंगे तो इस टाइप का पेज खुलेगा allotment status का। यहाँ पर IPO सेलेक्ट करना है। एप्लीकेशन नंबर से जाना चाहें डीमेट अकाउंट से पैन नंबर सबसे बेस्ट है। पैन नंबर से जाकर अपना पैन नंबर यहाँ पर डालें और यहाँ पर जो लिखा है वो यहाँ पर लिख कर सबमिट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपको शेयर अलॉटेड हुए हैं कि नहीं हुए हैं। तो इस प्रकार ये Jupiter hospital के ऊपर IPO के ऊपर फुल वीडियो थी और कल हम बात करेंगे आर आर केबल के ऊपर।